नमस्कार दोस्तों, STUDY WITH MASTI चैनल पर आप सभी लोग का स्वागत है। और देखिए दोस्तों, ये 26 अक्टूबर 2021 का पेपर हुआ था जीआईसी UPPSC जीआईसी प्रवक्ता आश्रम पद्धति। तो ये दोस्तों मैं वीडियो को दोबारा बना रहा हूँ, इसीलिए देख रहे हैं कि ये सब लिखा हुआ है। और दोबारा बनाने के पीछे कारण ये है कि पहले वीडियो में साउंड म्यूट हो गया था, आवाज़ जो है दोस्तों म्यूट हो गई थी और लोगों को देखने में परेशानी आ रही थी। तो इसलिए मैं सोचा, उचित यही समझा कि उस वीडियो को मैंने डिलीट किया और फिर दोबारा। तो देखिए दोस्तों, वर्तमान में यूपीपीएससी के ट्रेंड को समझने के लिए इससे अभी पहले जीआईसी प्रवक्ता और ये आश्रम पद्धति प्रवक्ता के पेपर जो हुए थे, इसमें 1 से लेकर 40 तक प्रश्न जो थे दोस्तों वो जीएस के थे। उसके बाकी के जो 40 से लेकर 120 तक प्रश्न जो है सब्जेक्ट थे। ये भी देखिए, ये गणित के पेपर का है, इसमें सामान्य अध्ययन और गणित लिखा हुआ है। तो जो 140 तक जो सामान्य अध्ययन का क्वेश्चन दिया हुआ है, इसी को हम लोग आज देखेंगे दोस्तों। चलिए तो हम लोग आराम से देखते हैं। ये पहला क्वेश्चन आपके सामने है और पहला क्वेश्चन में दोस्तों दिया था, देखिए अंग्रेजी और हिंदी दोनों दिया हुआ है, जिसमें और ये जो रेड से दिख रहा है आपको, ये जो दोस्तों मैंने सही मार्क किया है और ये मैं बताया था। तो देखिए सिम्पसन मरुस्थल जो दोस्तों ऑस्ट्रेलिया में है और कराकुम मरुस्थल तुर्कमेनिस्तान में, सिचुरा पेरू में है और नेगेव का मरुस्थल जो है दोस्तों इजराइल में है। तो इस प्रकार से ऑप्शन ए जो है यही आपका करेक्ट आंसर है। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए दूसरा प्रश्न ये था कि निम्नलिखित में से कौन एक मौर्य वंश का शासक नहीं था। आपसे पूछ रहा है कि इसमें से कौन मौर्य वंश का शासक नहीं था, तो बिंदुसार, अशोक और कुणाल, ये दोस्तों मौर्य वंश के <clears throat> शासक थे। अब देखिए मौर्य वंश में होता क्या है, चंद्रगुप्त मौर्य का लड़का कौन होता है, बिंदुसार होता है। बिंदुसार का लड़का अशोक होता है, अशोक का लड़का कुणाल, कुणाल होता है। और अग्निमित्र जो दोस्तों ये शुंग वंश का शासक है, शुंग वंश का शासक। तो यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें कह रहा है कि इन निम्न में से किसने कहा किसानों को स्वयं को केवल विदेशी जंजीरों से ही आज़ादी नहीं अपि कराना है, आज़ाद नहीं कराना है, अपितु जमींदारों और पूंजीवादियों से भी आज़ाद कराना है। तो ये दोस्तों कथन है भगत सिंह का। तो ऑप्शन सी आपके यहाँ पे आंसर हो जाएगा।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर चार क्या कह रहा है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन संयुक्त राष्ट्र विश्व जल विकास रिपोर्ट का मुख्य विषय या शीर्षक था, जिसको अंग्रेजी में थीम कहते हैं आप लोग। तो इसका मुख्य विषय था दोस्तों वैल्यूइंग वाटर, यही हिंदी में लिखा हुआ है। ऑप्शन डी आपका यहाँ पर क्या हो जाएगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। पांचवा क्वेश्चन कह रहा है दोस्तों कि सूर सरोवर रामसर स्थल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन से कथन सही है? तो देखिए सूर सूर सरोवर को ही दोस्तों कीथम झील कहते हैं, कीथम झील या कीथम लेक, ठीक है ना, झील। तो ये दोस्तों देखिए यह उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी जिले में स्थित है। मैं सुबह बताया था, तो ये लखीमपुर खीरी में नहीं, ये कहाँ पर है दोस्तों, आगरा में है। तो क्या हो जाएगा, इनकरेक्ट हो जाएगा। यह एक मानव निर्मित जलाशय है, ये बात सही है। इस प्रकार से ऑप्शन बी क्या हो जाएगा दोस्तों आपका करेक्ट हो जाएगा। तो <clears throat> मैं इसको दोबारा बना रहा हूं, मैं आपको बताया हूं। अब देखिए यहां पर देखिए बी में पांच जोड़ देंगे दोस्तों तो आप जी पर पहुंच जाएंगे। इसी प्रकार से सब में पांच पांच जोड़ रहा है, सी में जोड़ देंगे पांच तो एच पर पहुंच जाएंगे, डी में आई पहुंच जाएंगे, बी सी डी दिया ना, जी एच आई, तो पांच पांच। इसी प्रकार से दोस्तों एल एम एन ओ छोड़ के पी दे दिया है, तो यहाँ पर एल में जब दोस्तों फाइव जोड़ेंगे तो क्यू आएगा, और पी में जब पांच जोड़ेंगे तो यू आएगा, और यू जो है दोस्तों केवल एक ऑप्शन में दिया हुआ है डी में, तो ऑप्शन डी ही आपका क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर होगा। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सात देखिए, गणित का क्वेश्चन है। इसका जो है दोस्तों ऑप्शन डी करेक्ट होगा। मैं इसको लगा करके देख लिया हूं। चलिए, उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा एक जिला एक उत्पाद योजना शुरू की गई थी। ये कब शुरू की गई थी? 24 जनवरी 2018 को ये योजना शुरू की गई थी। तो ऑप्शन बी आपका यहाँ पर करेक्ट होगा दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं, और ये भी गणित का क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर नौ में चौरासी सौ आपका आंसर होगा, आप लोग निकाल लेंगे, ठीक है ना। अब देखिए मकर रेखा को दो बार पार करती है, इसमें से पूछ रहा है कि कौन सी नदी जो दोस्तों ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को दो बार पार करती है, तो लिम्पोपो नदी। लिम्पोपो नदी जो दोस्तों ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न को माने मकर रेखा को दो बार पार करती है। अब देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह में क्या करने, निम्नलिखित में से कौन सा कैंसर पूरे विश्व में सामान्यतः सर्वाधिक पाया जाता है? तो <clears throat> इसमें दोस्तों ये थोड़ा सा डाउटफुल क्वेश्चन है, लेकिन ये मेरे तरफ से आंसर जो जाएगा दोस्तों कार्सिनोमा, सर्वाधिक जो कैंसर पाया जाता है विश्व में सामान्यतः सर्वाधिक पाया जाता है, ठीक है ना, तो कार्सिनोमा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर बारह में कहा है कि सुभाष चंद्र बोस के राजनीतिक गुरु कौन थे? तो सी आर दास थे, ठीक है ना। और गांधी जी के गोपाल कृष्ण गोखले थे। गांधी जी के गोपाल कृष्ण गोखले ये महात्मा गांधी के थे और सी आर दास सुभाष चंद्र बोस के। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों, क्वेश्चन नंबर तेरह चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति का एक साधन नहीं है? ठीक है ना, मॉनेटरी पॉलिसी। तो बैंक रेट होता है, इसको हिंदी में देखना अंग्रेजी में देखना ज़्यादा ठीक लग, लगता है, इसी तरह से लोगों को याद भी रहता है। बैंक रेट हो गया, एस एल आर हो गया और सी आर आर हो गया दोस्तों, कैश रिजर्व रेशियो। ये सब जो दोस्तों रिजर्व बैंक के मॉनेटरी पॉलिसी के हैं, ठीक है ना, monetary policy, C R bank rate, C R R और एस एल आर। तो इसमें जो देखिए ऑप्शन सी में क्या दे दिया है, जीएसटी के बारे में दे दिया है। ये इसका रिजर्व बैंक से कोई लेना देना ही नहीं है। ऑप्शन सी ही आपको क्या हो जाएगा यहाँ पर दोस्तों, आंसर हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर आर्द्र भूमि और राज्य दिया हुआ है। तो टम्बाओ जो है दोस्तों ये सिक्किम में है, ठीक है ना, टम्बाओ सिक्किम में हो गया। और कोराडी जो है महाराष्ट्र में है, ये मराठी की तरह नाम भी लग रहा है आपको। और अंशुपा जो है दोस्तों उड़ीसा में है और यारलपट जो दोस्तों मणिपुर में है, यारलपट मणिपुर में। तो इस प्रकार से आपका आंसर क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर सी होगा, ए थ्री एक ही से मिल जा रहा है, ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। चलिए आगे चलते हैं। अब ये गणित का क्वेश्चन था पंद्रह नंबर का, इसको सॉल्व करने पर ऑप्शन सी करेक्ट आएगा। और सोलह नंबर जो दोस्तों इसको सॉल्व करने पर ऑप्शन ए करेक्ट होगा। अब देखिए क्वेश्चन नंबर सत्रह भी टिपिकल पूछा है। देखिए सौज झील जो है दोस्तों ये मैनपुरी में है। आगे जो है शेखा झील ये अलीगढ़ में है, ये भी सही है। बखीरा झील जो दोस्तों ये संत कबीर नगर में है। और सरसई झील आगरा में न होकर कहाँ पर है, इटावा में है। तो यही जो है सही सुमेलित नहीं है, जो सही सुमेलित नहीं है दोस्तों वही क्या होगा, आपका आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर अठारह चलते हैं। जीन के भीतर आधार अनुक्रम परिवर्तन कहलाता है, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन अंग्रेजी में आप देखेंगे तो आपको अच्छे समझ में आएगा। Change in the base sequence Within the gene is called, तो इसको म्यूटेशन कहते हैं, म्यूटेशन कहते हैं। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। अब देखिए तक्षशिला विश्वविद्यालय का निम्नलिखित में से किसने उत्खनन कराया था? तो ये दोस्तों जॉन मार्शल साहब हैं, ठीक है ना। अब देखिए ये वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रोडक्ट से क्वेश्चन पूछा हुआ था, तो इसमें दोस्तों लहसुन जो मैनपुरी हो गया और प्याज जो गाजीपुर हो गया और मिर्च जो हो गया दोस्तों देवरिया और हल्दी ललितपुर, ये आपकी मैचिंग है, ठीक है ना। इस प्रकार से ऑप्शन बी आपको क्या होगा दोस्तों, करेक्ट हो जाएगा। ये मैं इसको दोबारा बना रहा हूँ इसलिए थोड़ा सा सब कुछ प्रिपेयर्ड है, इसलिए बताने में थोड़ा सा भी दिक्कत नहीं हो रहा है। अब देखिए ग्रेट इंडियन बस्टर्ड जिसको सोन चिरैया कहते हैं के कृत्रिम प्रजनन के लिए स्थापित किया गया संरक्षण प्रजनन केंद्र कहाँ अवस्थित है? तो ये जैसलमेर राजस्थान में है दोस्तों, ग्रेट इंडियन बस्टर्ड राजस्थान में है। चलिए आगे चलते हैं। अब ये देखिए ये क्वेश्चन रीजनिंग का था, इसमें ये था दोस्तों कि एक का स्क्वायर कर दिया एक, दो का स्क्वायर कर दिया चार और आठ का स्क्वायर कर दिया चौंसठ, इन तीनों को ऐड करेंगे तो सिक्सटी नाइन और चार घटा देंगे तो पैंसठ आ जाएगा। इसी तरह से इस, इसमें भी पाँच पच्चीस तीन नौ दो चार अड़तीस, अड़तीस माइनस चार चौंतीस। इसी तरह से यहाँ पर करेंगे दोस्तों तो आपको क्या आंसर आएगा, ऑप्शन ए करेक्ट होगा, ठीक है ना, तीस। अब चलिए आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश में किस शहर को कालीन नगर कहा जाता है? ये दोस्तों भदोही को, भदोही को कालीन नगर कहा जाता है। चलिए आगे चलते हैं। इसमें देखिए क्राफ्ट संग्रहालय जो दोस्तों लखनऊ में है, ठीक है ना, और राजकीय पुरातत्व संग्रहालय कन्नौज में, और डाक टिकट संग्रहालय सहारनपुर जो दिया हुआ है। तो देखिए दोस्तों उत्तर प्रदेश में डाक टिकट संग्रहालय जो है, मैं गूगल पर सर्च किया तो ग्यारह जगह मिला, जिसमें सहारनपुर भी है, लखनऊ भी है और भी सारे जगह हैं। लेकिन ग्लास संग्रहालय जो दोस्तों ये वाराणसी में ना होकर कहाँ पर है, फिरोजाबाद में। और फिरोजाबाद में आप जुड़िए, फिरोजाबाद कांच की चूड़ियों के लिए जाना जाता है, ठीक है ना। तो ग्लास संग्रहालय वहीं पर होने की पूरी संभावना है। इस प्रकार से ऑप्शन क्या हो जाएगा, बी करेक्ट हो। देखिए मैं इसको सुबह डाउट की श्रेणी में रखा था, मैं सोच रहा था कि इसका डाक टिकट संग्रहालय वाला लखनऊ होगा, लेकिन सहारनपुर भी सही है। लखनऊ तो है ही, लेकिन सहारनपुर भी सही है। इसी तरह से ग्यारह जगह जो है डाक टिकट संग्रहालय उत्तर प्रदेश में है। अब देखिए जीभ के निम्नलिखित भाग द्वारा मीठे स्वाद का पता लगाया जाता है, तो जो ही, इसीलिए मिठाई सबको प्रिय होती है, जो ही आप जीभ से टच करेगा तो ही आपको मीठा का आभास हो जाएगा। तो ये दोस्तों ये टिप होगा अग्रभाग।
अब देखिए क्वेश्चन नंबर 26 में क्या कह रहा है कि लुजोन जो है दोस्तों, ये द्वीप जो है ये प्रशांत महासागर में है। मेडागास्कर आप जानते हैं कि हिंद महासागर में है, और ग्रीनलैंड जो दोस्तों ये अटलांटिक महासागर में है, आप जानते हैं कि उत्तरी अटलांटिक में है ये, एकदम पोल के किनारे। और <clears throat> बैफिन जो है दोस्तों ये आर्कटिक सागर में है। तो इस प्रकार से आपका यहाँ पर ऑप्शन क्या करेक्ट हो जाएगा, ऑप्शन ए हो जाएगा। अब देखिए निम्नलिखित में से किस स्तूप में आर्यक स्तंभ की विशेषताएं प्राप्त होती हैं? तो देखिए ये मैं सुबह इसको मैंने मैं डाउट की श्रेणी में रखा था, लेकिन कई मित्रों से मैं पूछा देखा तो ये मालूम चला कि अमरावती जो है दोस्तों क्या है, यहाँ पर आर्यक स्तंभ की विशेषताएं प्राप्त होती हैं, ये सही होने की संभावना है। चलिए आगे चलते हैं। ये देखिए सतत विकास के लिए शिक्षा पर यूनेस्को का विश्व सम्मेलन मई 2021 में निम्नलिखित में से किस देश में आयोजित हुआ? ये दोस्तों जर्मनी में आयोजित हुआ था। आगे चलते हैं। वायुमंडल की निम्न गैस की उपस्थिति के कारण वायु में पीतल फीका पड़ पड़ जाता है। पीतल जो है दोस्तों फीका पड़ जाता है तो हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण, हाइड्रोजन सल्फाइड के कारण वायुमंडल में पीतल जो होता है दोस्तों फीका पड़ जाता है। अब देखिए ये हिमनद और अवस्थिति के बारे में पूछा है तो सियाचिन हिमनद, नुब्रा घाटी एकदम सही है। और देखिए बैफो हिमनद, तो ये दोस्तों ब्राबलो वैली, ये भी सही है। अब ये देखिए बारह सिगरी हिमनद, ये चंद्रा घाटी, ये भी सही है। और सोना पानी हिमनद ये गौरी गंगा में ना होकर के मैं इसका भी देखा था, चंद्रा नदी घाटी जो ऑप्शन बी दिया वो वहीं पर है। तो इसको इन इनकरेक्ट यही ना माना जाएगा, इनकरेक्ट यही माना जाएगा। क्यों इनकरेक्ट माना जाएगा? जैसे आप ही के घर में हम दो भाई रहते हैं, या आप ही के घर में आप दो भाई रहते हैं, और मान लीजिए कि आपका तो बताए कि वो घर है, लेकिन आपके भाई जो हैं उनका घर बताए कि उनका घर लंदन है, तो ये गलत हो गया ना सूचना। तो इस प्रकार से दोस्तों ऑप्शन डी आपके करेक्ट हो जाएगा। और चलिए भारत की जनगणना 2021 के अनुसार उत्तर प्रदेश की कितनी प्रतिशत जनसंख्या ग्रामीण क्षेत्र में निवास करती है? तो ये तो उत्तर प्रदेश स्पेशल का क्वेश्चन है। सतहत्तर दशमलव सात प्रतिशत दोस्तों उत्तर प्रदेश की जनगण जनसंख्या कहाँ रहती है?
ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। चलिए आगे चलते हैं। ये अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान का दक्षिण ये वाराणसी हो जाएगा, ठीक है ना। अब देखिए नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व, ये नीलगिरी का और आंध्र प्रदेश से कोई टच ही नहीं है, तो यही आंसर हो जाएगा आपका। क्वेश्चन नंबर चौंतीस देखिए क्या कह रहा है, इसको अंग्रेजी में देखिए थोड़ा सा। Specialised farming is not a type of farming, यहाँ पर नॉट लगाया हुआ है, लेकिन स्पेशलाइज्ड फार्मिंग जो दोस्तों एक फार्मिंग का प्रकार है, इस प्रकार से क्या हो गया, ये गलत हो गया। अब आगे देखिए, diversified farming is not a system of farming, यहाँ पर भी नॉट लगाने से गलत हो गया। डाइवर्सिफाइड भी फार्मिंग का एक सिस्टम है और स्पेशलाइज्ड जो है दोस्तों टाइपिंग है, टाइप है, तो दोनों इनकरेक्ट है, दोनों इनकरेक्ट हैं तो किस में जाएगा आपका आंसर, डी में जाएगा, नाइदर वन नार टू। चलिए आगे चलते हैं दोस्तों। पैंतीस नंबर में देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार ने फरवरी दो हज़ार इक्कीस में भूमि जोतो लैंड होल्डिंग की पहचान के लिए एक यूनिकोड की घोषणा की थी। इस यूनिकोड में कितने अंक हैं? तो सोलह अंक है दोस्तों। चलिए आगे चलते हैं। अब देखिए यहाँ पर पूछा था कौन सुमेलित नहीं, तो विटामिन डी की कमी से रिकेट्स नामक रोग हो जाता है, और थायमिन की कमी से, जिसको बी वन को थायमिन कहते हैं, ये बेरी बेरी हो जाता है, और नियासिन की कमी से दोस्तों पेलाग्रा नामक रोग होता है। इसमें जो विटामिन के और बांझपन देख रहे हैं, तो बांझपन जो है दोस्तों विटामिन ई की कमी के कारण होता है। तो यही आपको क्या है दोस्तों, सही सुमेलित नहीं है। इसमें देखिए क्या कर रहा है कि उत्तर प्रदेश में रानी लक्ष्मीबाई केंद्रीय विश्व कृषि विश्वविद्यालय की झांसी की स्थापना संसद के किस अधिनियम किस अधिनियम द्वारा आ, किस वर्ष में, ठीक है ना, किसी अधिनियम द्वारा वर्ष में किया था, तो इसका दो हज़ार चौदह में किया गया था दोस्तों। झांसी में रानी लक्ष्मीबाई कृषि विश्वविद्यालय दो हज़ार चौदह में इसके लिए संसद में विधेयक पास हुआ था। अब देखिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस दोस्तों, पहली महिला उड़ान इंजीनियर, भारतीय वायुसेना की पहली महिला उड़ान परीक्षण इंजीनियर बनी आश्रिता वी ओलेटी। क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी करेक्ट होगा दोस्तों, आश्रिता वी ओलेटी। चलिए आगे चलते हैं।
अब ये देखिए, इसमें से आपको बताना है कि कौन सही सुमेलित नहीं है। और विज्ञान और जितने टेक्नोलॉजी और इकोनॉमिक्स क्वेश्चन होते हैं दोस्तों अंग्रेजी में अच्छे समझ में आते हैं। तो यहाँ पर देखिए आपको ये बताना है कि कौन सही सुमेलित है, ठीक है ना। तो इसमें जो एनामोक्स देख रहे हैं, सुबह मैं इसको डाउट की श्रेणी में रखा था, लेकिन उसके बाद फिर रिसर्च किया, क्योंकि सुबह ज-, जल्दी से आंसर करने में दोस्तों कुछ क्वेश्चन के आंसर सर्च नहीं हो पाते हैं, लेकिन धीरे धीरे वो क्लियर हो जाते हैं। तो एनामोक्स जो देख रहे हैं दोस्तों, इसमें जो होता है conversion of nitrate to gaseous nitrogen, anammox, और यही क्या है दोस्तों आपका करेक्ट है, ठीक है ना, ऑप्शन डी। चलिए आगे चलते हैं। इसको भी देखिए, साइंस का क्वेश्चन है चालीस नंबर, और मैं सुबह कोड करके बताया था, study of relationship between composition, organisation and development of community and their environment is called as synecology. अब ये कोड याद रखेंगे तो आपको इसका डिफिनीशन बताने में हेल्प मिलेगी। Composition, organisation, development of communities and their environment is called synecology. तो ऑप्शन डी होगा दोस्तों आपका यहाँ पर करेक्ट होगा। तो चलिए एक से चालीस तक प्रश्न हम लोग देख लिए और आशा करते हैं कि आप सभी लोग मिला लिए होंगे, ठीक है ना, क्योंकि मैं थोड़ा लेट हो गया, लेकिन कोई बात नहीं। और जो लोग नहीं मिलाए होंगे मिला लिए हैं, सभी लोग अपना कमेंट बॉक्स में नंबर मिला करके बताएं ताकि इसका कट ऑफ का अनुमान लगाया जा सके। और अंत में दोस्तों इस कट ऑफ से भी, इस पेपर का, इस कट ऑफ से भी महत्वपूर्ण बात यह है कि इस पेपर से दोस्तों आप यूपीपीएससी द्वारा जो आने वाली परीक्षाएं हैं, जैसे यूपीपीसीएस दो हज़ार इक्कीस और आर ओ आर ओ या अन्य भर्ती परीक्षाएं, इससे आप ट्रेंड को समझ सकते हैं, ठीक है ना, जो आपकी तैयारी में हेल्प करेगा। तो अंतिम में दोस्तों वीडियो को लाइक करके शेयर करें ताकि आपके मित्रों तक भी पहुंचे, और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के Icon को प्रेस करें ताकि आपको हर एक वीडियो को नोटिफिकेशन मिलता रहे। चलिए, और इसी तरह से आप जुड़े रहें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।